स्वास्थ और सौंदरी के वीडियोज को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बगल के बेल आइकल को प्लिक कर दे ताकि हमारे आने वाले वीडियोज की अपडेट्स आपको मिलती रहे स्वास्थ और सौंदरी नमस्कार दोस्तों स्वास्ति और सौंदरी में आपका एकवर फिर से स्वागत थे आज हम इस वीडियो में बात करेंगे फिरोजाना रात में चहरे पर विटामिन लगाने के कुछ पहतर इन फायदों के बारे में विटामिन ए में एंटी ऑक्सिडेंट और एंटी एजिंग प्रोपर्टीज पाया जाता है जो त्वचा की चमों को बनाए रखने में मदद करता है विटामिन ए से चहरे पर नियमित मसाज करने से जुडिया नहीं परती गहर विटामिन ए को कभी भी लगाया जा सकता है लेकिन अगर रोजाना रात में सोने से पहले से इस्तमाल में लाया जाए तो इसके गजब के फायदे देखने को मिलते हैं तो फिर रात में विटामिन ए लगाने के क्या-क्या फायदे हैं इसे जाने के लिए बनेरे इस वीडिय यानि डार्क सर्कल आ गए हैं तो चिंता की कोई बात नहीं रात में सोने से पहले विटामिन E की कुछ बुन्दे लेकर उंगलियों की सहायता से डार्क सर्कल वाले हिंसों पर मसाज करें कुछ दिन नियामित ऐसा करने से डार्क सर्कल की समस्या दूर हो जाएगी चहरे के डार्क स्पोर्ट्स को दूर करने के लिए रात में सोने से पहले विटामिन E ओयल से चहरे की सर्कलर मोशन में मसाज करें ऐसा करने से चहरे की दांग धबे दूर हो जाएगी विटामिन E का इस्तमाल नाइट क्रीम की तरह भी किया जा सकता है यह रात भर डेड़ी स्किन सेल्स को रिपेर करने में मदद करता है जिससे तवचा साफ निखडी वजवा नज़राने लगती है विटामिन E OIL antioxidants property से भरपूर होता है इससे रोज़ाना अपने तवचा की मसाज करने से तवचा में कसाव बना रहता है रोजाना रात में सोने से पहले विटामिन E का इस्तमाल करने से स्किन के पोर्ट्स खुल जाते हैं जिसे तवचा के अंदर की गंदगी बाहर आ जाती हैं और कील मुहासों के होने की संभावनाएं कम हो जाती हैं अगर आप अपनी आइब्रोज को घना वो मोटा बनाना चाहते हैं तो विटामिन E वाइल से रोजाना रात में अपनी आइब्रोज पर मसाज करें नियमित ऐसा करने से आई ब्रोज घने बनते हैं तो फिर आज आपने इस वीडियो में रोजाना रात में चहरे पर विटामिन E लगाने के कुछ पहतर इन फायदों के बारे में जाना आशा है आपको हमारा यह वीडियो अवश्य ही पसंद आया होगा हमारे नए नए स्वास्ति और संदर्य संबंधी जानकारियों को पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले तथा हमारी वीडियो पसंद आई होग जिसे लाइक और शेयर जरूर करें ताकि इसी तरह हम नए नए जानकारियां आप तक पहुचाते रहें दाने वाद